चुडैल की बासुरी एक सुहाना सा दिन होता है और मगन, रामलाला, चंदन, राजन, तपन और गोलो के पापा गाउं की बर्गत के पेड़ के नीचे बैठ कर अपनी शाम की गपशप कर रहे हैं अरे रामलाला और चंदन, तुम्हारी फसल कैसी चल रही है, सल, अरा बंदू क्या बताए, बारिश ने तो परशान कर रखा है, सही बात, बारिश की कमिने दिमाग खराब कर दिया है, सरपंच गाउं मालों के लिए एक खबर लिकर आता है अच्छा मेरे गाउं के भाईयों सुनो जरा, हमारी सरकार ने किसानों के लिए शहर में एक सेमिनार का आयोजन किया है, जिसमें वो खेतों के बारे में और भी कुछ जानकारी देंगे, तो मुझे लगता है कि हमें वहाँ जाना चाहिए सरपंच जी, मेरे खेतों में किड़ों ने परिशान कर दिया है, उसके लिए कुछ जानकारी मिलेगी क्या? बिल्कुल, तुम्हारे खेतों के बारे में तुम्हें सारी जानकारी देंगे, बोलो, तुम तीनों को जाना चाहिए, बहुत वाइदा होगा तुम्हें उस से बासुरी की आवाज सुनकर वो भी उसी और सम्मोहित सिती में चलना शुरू कर देते हैं, कुछ बच्चे हर बार की तरह अपना दुपैर का फुटबॉल का गेम खेल रहे हैं, पगड़ लिया, पगड़ के दिगा मुझे, इतना भी नहीं कर सकता, अच्छा, किता आखिर कार तो मेरी पकड में आई जाएगा, हाँ, तुझे पता नहीं तपन, राजन कितनी तेज दोर लगा सकता है, खिलते खिलते अचानक से एक बासुरी की मिठी आवाज सुनाए पड़ती है, सारे बच्चे उसका पीछा करने लगते हैं, शाम हो गई है, और बच्चो इतने देर हो गई घर वापस क्यों नहीं आए बेटे, तपन बेटा, चलो घर, शाम हो गई है, कितना खेलो गया और, गोलू, ओ गोलू, तीनों की माँ एक दूसरे को देखने लगती है, और उन्हें एहसास होता है, कि उन तीनों के बेटे घर आए ही नहीं, और राजन और गोलू के मम्मे आप इदर, राजन और गोलू घर नहीं आए कि आप इतक, नहीं तो, दो पहर में राजन मुझे बता कर गया था, कि वो तपन और गोलू के साथ खेल ले जा रहा है, मैंने सुना है कि गाउं में एक चुड़ायल भूम रही है, कहीं बहीं तो नहीं ले गई तीनों बच्चे मिले नहीं, तीनों की माय मैदान पर फिर से मिलती है, सुनिया जी, ये तीनों मिली नहीं रहे हैं, और मेरे दिमाग में बहुत बुरे-बुरे घर आला रहे हैं, अब चिंता मत कीजिए, हम सरपंज से जाकर बात करते हैं, वो हमारी मदद करेंगी, गोलू अपनी शाम की चाई पी रहे हैं, और अख़बार पढ़ रहे हैं, तभी तीनों की माँ हडबड़ी में भाग कर उनके पास आती हैं, अरे-अरे, आप तीनों इतनी डरी हुई क्यों हो, क्या हुआ, इसे क्या बात हो गई? तिवारी जी, हमारे लड़के दो पेर से खेलने गए हैं, और अब तक लोटे नहीं हैं, हमने उन्हें सब जगर ठूंडा, लेकिन हमें वो मिले ही नहीं, इसलिए हम भाग कर आपके पास आ गए, अच्छा, इनके पिता कहा है? ये कुछ काम के लिए शहर गए हैं, इसलिए हम भाग कर आपके पास आए हैं, हाँ, मैं उसके बारे में भूली गया था, एक काम कीजिए, मुझे उस जगह लेकर चलिए, जिदर वो आखरी बार खेल रहे थे, सरपंच घर से एक डंडा लेकर तीनों के साथ मैदान के और निकल पड़ते हैं, तीनों मैदान पर पहुंच जाते हैं, और उन्हें ढूनने के लिए कुछ स बासुरी की आवाज आना शुरू हो जाता है, और सरपंच सम्मुहित होकर उस आवाज की तरफ जाना शुरू कर देते हैं, अरे तीवारी जी, आप ठीक तो है, कहां जा रहे हैं, अरे ओ तीवारी जी, वो आमें सुनने ही पा रहे हैं, क्या? सरपंच बासुरी की धुन में जुक कर उसी दिशा में आगे बढ़ रहे थे ये आवाज कैसी ऐसा लग रहा है कि कोई बासुरी बजा रहा हो हाँ सर्पंजी भी उसी दिशा में जा रहे हैं सर्पंज का पीछा कर तीनों मैदान के तूटे हुए बंगले पर पहुँच गये और सर्पंज के पीछे दर्वा मेरी बासुरी तुन्हें मुझे आज तक कभी तंग नहीं किया वमेशा अपने जादू से लड़कों को खीच लाती है ये बोलते ही राजन की मा को तीनों बच्चे और उनकी पिता वहाँ चुड़ैल के पास लेटे हुए दिखते हैं अरे वो देखो गोलू के पापा अरे रे अरे गोलू की मा अब चुप रही है न सरा उस चुड़ैल ने देख लिया तो हम भी फस जाएंगे इन्हें बचाएगा कौन लगता है ये शहर गये ही नहीं और इस चुड़ैल ने इन सब को भी यही बुला लिया है अब हमें इन्हे चुड़ाना होगा एक काम करते हैं राजन की ममी गोलू और तपन के ममी को एक प्लान बताती है बिल्कुल सही कह रही हो राजन की ममी चलो आज इस चुड़ैल को मजा चखाते हैं तीनों माएं अपने छुपने की जगा से बाहर निकलती हैं और एक्टिंग करना शुरू कर देती हैं। ये तो बढ़िया है, अब इसका असर और तो पर भी हो रहा है, वाजिवा। तीनों माएं चुडैल की थोड़ा करीब आती हैं। राजन और गोलू की माँ चुडैल को पकड़ लेते हैं और तपन की माँ बासुरी हाथ से पकड़ कर तोड़ देती है। उस बंगले से बाहर निकल जाते हैं। कहते हैं ना, नारी सर्ण।